नोश्कार आप देख रहे हैं सी एनी टीवी और आज की खास खबर अल्मोडा से सांस्कृतिक नगरी अल्मोडा के वालमी की समास द्वारा लगातार की जा रही मांग आखिर कार पूरी हो गई है यहां एन्टीडी इस्तित जन्मिलन केंद्र में महरीशी वालमी की बहुत मनमोख मूर्ती की स्तापना कर दी गई है जिसके बाद से यह इस्तान पहुत खुबसुरत लग रहा है आज नगरपाली का वालमी की समाज के तमाम गणमाने जन्रों की मौजूदगी में महरीशी वालमी की की मूर्ती का अनावरण पाली का अध्यक्ष परकाश चंद्र जोशी जी ने किया इस मौके पर पाली का के अधिशाशी अधिकारी शाम सुंदर परसाज वा समस्त सभाग सदगण मौजूद रहे कारी करम का संचालन उत्राखंड सफाई करमचारी महासंग के परदेश महामंत्री राजपाल पवार ने किया ग्यात रहे कि वालमी की समास द्वारा महारिशी वालमी की मूर्ती स्थापना के संबंद में कई सालों से मांग की जा रही थी इसे तू नगर में इस्तान चैनित नहीं होने के कारण उक्त मूर्ती काफी समय से पाली का के कारियाले में रखी गई थी अब या मूर्ती जन्मिलन केंद्र में इस्तापित हो गई है जिसके बाद से समस्त बाल्मिकी समनुदाए में हर्श का माहोल है समस्ती इस प्रताव को पारित किया है और ऑनके च्विकार किया है और उनके द्याओर यहां पर मुदती लगाए गई है मैं संपुर्ण बाल्मी की समाज की ओर से मानने अध्यक्त गंगर पाली का परिशत और सभासत गणों का पुरे बाल्मी की समाज की ओर से आभार में करता हूं और उनको धन्यवाद देता हूं कि बालमी की समाज में एक चौराय में एक बालमी की पार के रूप में इसको विस्ताविक किया है और मुझे बड़ा फर्स है इस बार को कहने में कि हमारे बोर्ड के सभी सम्मानित सवासदू ने हमारे इस्ताव का समर्थन किया और सबने एक मत्स से हमेशा पुजार चना यहां पर करेंगे और उनको जो है महस्ती बालमी की जी के आदर्सन से सब पहरा हमेशा प्राप्तु के लिए दोस्तों आपको हमारा ये प्रियास कैसा लगा साथी बीचे का अपनी राए जिसका रहता है हमें हल पल इंतजार साथी कन्डा न भूलेगा हमारे चनल को लाइक, शेर, सस्क्राइब